नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन झागड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के। अगर आप एक ग्रामीण क्षेत्र में अच्छा सा घर का डिजाइन चाहते हैं तो आप इस मॉडल को सिलेक्ट कर कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको पोर्च, बारंदा और लेट बाथ, साथ साथ किचन और कार पार्किंग के लिए सेपरेट एरिया देखने को मिलता है। और इस मॉडल में दोस्तों पोर्च का जो डिज़ाइन मैंने दिया है वो लगभग आठ से दस फीट पे दिया है। तो ओवरऑल का जो मॉडल है वो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। तो आज हम इसी मॉडल को आपके सामने डिस्क्राइब करेंगे, कैसे आप इस मॉडल को बना पाएंगे और इसका साइज क्या है, इसमें कॉस्ट कितना आएगा, वो सारा आज हम कैलकुलेट करने वाले हैं। और साथ साथ इसको अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर विजिट करिएगा, वहाँ पर इसका टू डी प्लान आपको मिल जाएगा। और आप इसका अगर कॉस्ट कैलकुलेशन करना चाहते हैं कि आपको इस घर को बनाने में कितना पैसा लगेगा, कितना मटेरियल लगेगा, आपका कितना ब्रिक्स वगैरह, आपका सीमेंट वगैरह, वो सारा चीज़ कैलकुलेट करता हमारा एप्लीकेशन, जो कि आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। वहाँ पर आप जाइएगा, उसे डाउनलोड करिएगा। प्ले स्टोर पर जाकर आप जाइएगा तो small house plan नाम का एप्लीकेशन मिलेगा, या तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, उसी पर क्लिक करके आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का जो मॉडल है उसे हम आपके सामने डिस्क्राइब करते हैं, इसके लिए आपको हम कंप्यूटर स्क्रीन पर ले चलते हैं।
तो दोस्तों जिस मॉडल की मैं बात करने वाला था ये ओवरऑल मॉडल होने वाला है। आप देख सकते हैं इसका अगर हम साइज़ की बात करें तो thirty four cross forty two में अप्रॉक्स बना है, बट ये वाला एरिया आपका एक्स्ट्रा है जिसको मैंने कार पार्किंग के लिए कंसीडर किया था। फ्रंट से बात करें तो आप ये मॉडल ऐसा देख पाएंगे और चारों तरफ से ओपन प्लॉट है, इस वजह से मैंने चारों तरफ विंडो और बाउंड्री वॉल दी है, जिससे आपका प्रॉपर वेंटिलेशन घर में होता रहेगा, हवा वगैरह की आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अगर फ्रंट से देखते हैं आप तो आपको ये मॉडल ऐसा दिखेगा, जिसमें आपको पहले एक पोर्च का डिज़ाइन मिलता है, इसके जस्ट पीछे बारंदे का, और साइड में ये वाला जो आपको एरिया दिख रहा है यहाँ पर कार पार्किंग के लिए मैंने पूरा ओवरऑल डिज़ाइन किया है। और जो पोर्च का डिज़ाइन है दोस्तों आपका यू और वी का कॉम्बिनेशन है, उसी को कंसीडर करते हुए मैंने ओवरऑल ये मॉडल क्रिएट किया है। टॉप व्यू अगर आप ऊपर से देखेंगे तो आपको मकान ऐसा दिखेगा। इस मॉडल को बनाने में लगभग आपको चौदह सौ स्क्वायर फुट की जगह की आवश्यकता होगी और इसका कॉस्ट भी हम फाइंड आउट करके आपको बताएंगे लगभग कितना आपका पैसा लगने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। ग्राउंड फ्लोर पर क्या बना हुआ है, तो जैसे आप ग्राउंड फ्लोर पर जाते हैं तो ये ओवरऑल मॉडल आपको देखने को मिलता है। यहाँ से स्टेयर्स आपको दी गई हैं, इसी स्टेयर्स आप चढ़ेंगे तो आप पहले पोर्च पर जाते हैं। इसके बाद आपको ये टॉप व्यू अगर आप देखें तो आप ये बारंदे का डिज़ाइन देखते हैं और फ्रंट से आपका ऐसा दिखेगा जो कि आपका यहाँ पर डोर है और दोनों तरफ विंडो है, क्योंकि यहाँ पर दोनों तरफ मैंने बेडरूम्स क्रिएट कर रखे हैं। साइड से अगर आप देखते हैं तो मॉडल को ऐसा दिखेगा। ये वाला दोस्तों एरिया आपका कार पार्किंग के लिए कंसीडर किया है। ये आपका बारंदे का डिज़ाइन है, ये पोर्च का है। फ्रंट इसका ये होगा। तो जैसे आप अंदर जाते हैं तो आपको लेफ्ट और राइट दो बेडरूम देखने को मिलते हैं और इसके बाद आपको एक डाइनिंग एरिया और इस कॉर्नर पर भी आपको बेडरूम मिलता है। और यहाँ पर आपको ओपन किचन मिलती है। इधर से आपकी स्टेयर्स हैं जो टर्न होकर आपको रिटर्न ले जाएंगे और साइड में आपका लेट बाथ यहाँ पर बना हुआ है। पीछे इनके ऑलरेडी पहले से कुछ और जगह थी, इस वजह से मैंने पीछे भी एक डोर दिया है और ये एक विंडो का डिजाइन। विंडो दोस्तों चारों तरफ मैंने दी है जहाँ पर पॉसिबिलिटी हो सकती थी।
और ये आपका पीछे वाला डोर है जहाँ से आप पीछे की अपनी जो भी जगह होगी उसे एक्सेस कर पाएंगे। और साइड में भी विंडो वगैरह का डिज़ाइन दिया है। फ्रंट की बात करें तो ये ओवरऑल फ्रंट, और इधर जहाँ पर आप कार पार्किंग करेंगे यहाँ पर एक बेडरूम है साइड में, तो उस बेडरूम में कार पार्किंग की जगह से भी मैंने एक डोर दिया हुआ है जिससे आप इस बेडरूम को बाहर से भी एक्सेस कर पाएँ। अगर इसे हम मैक्सिमम जूम करते हैं तो आप देख सकते हैं ऐसा पूरा डिज़ाइन आपको देखने को। अब बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर। जैसे आप फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे तो देख सकते हैं चारों तरफ आपका बाउंड्री वॉल लगभग ढाई से तीन फीट का है। और इसमें जो ग्रिल का डिज़ाइन है वो दोस्तों आपका आयरन का मैंने इस्तेमाल किया है। अगर आप स्टील या किसी और मटेरियल को यूज़ करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। चारों तरफ आपका ढाई फीट का ओवरऑल पूरा आपका ग्रिल है आपका लगा हुआ है, तो चारों तरफ आप इस मकान के एंट्री कर सकते हैं जहाँ से भी चाहते हैं। अगर आ, टोटल बेडरूम्स वगैरह की बात करें तो वो आपका सिमिलर जैसे ग्राउंड फ्लोर पर था वैसा ही आपको सिमिलर देखने को मिलेगा। दो बेडरूम और एक कॉर्नर पर बेडरूम, किचन, लेट बाथ, स्टेयर्स। आगे बारंदे वाले एरिया को आपको मैंने लॉन में कन्वर्ट कर दिया, आप इसे लॉन एज आ लॉन इस्तेमाल कर सकते हैं, देख सकते हैं। और जो कार पार्किंग वाला एरिया था उसे भी एज आ मैंने लॉन में कन्वर्ट कर दिया है। और ग्रिल की बात करें तो आपको फ्रंट में आपका कर्व टाइप का ग्रिल है, बाद बाकी आपका स्ट्रेट ग्रिल चारों तरफ इस्तेमाल किया गया है। बात करें लास्ट फ्लोर की तो यहाँ पर साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल आपको चारों तरफ देखने को मिलेगा। स्टेयर्स को ढकने के लिए एक मैंने गुमटी बनाकर रखी जिससे बरसात में पानी वगैरह आपका मकान में ना जाए। तो ये ओवरऑल मकान आपका thirty four cross forty two में अप्रॉक्स बना, मतलब चौदह सौ स्क्वायर फीट, क्योंकि ये वाला एरिया इसमें इंक्लूड नहीं था। तो चौदह सौ स्क्वायर फीट अगर इसके कॉस्ट की बात करें, अगर आप चाहते हैं कि इसका पैसा कितना लगेगा इसको घर बनवाने में, तो ग्राउंड फ्लोर पर केवल आपका लगभग सत्रह लाख रुपए, और अब ऊपर भी बनवाते हैं तो लगभग आपका दोनों फ्लोर पर तीस लाख रुपए के आसपास इस मकान को डिजाइन करने में लगेगा, वो भी विदाउट फिनिशिंग। और अगर आप फिनिशिंग कराएंगे तो आपका कॉस्ट और भी बढ़ जाएगा। और ये भी डिपेंड करता है कि आप ये घर किस एरिया में बनवा रहे हैं, किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। हो सकता है अगर आप शहर में वगैरह में बनवाएं तो वहाँ पर लेबर कॉस्ट, मटेरियल कॉस्ट ये सारे बढ़ जाते हैं, तो आपका उसमें भी पैसा और खर्च हो सकता है। अगर आप मोटा मोटी जोड़ तो लगभग तीस लाख रुपए में आपका स्ट्रक्चर ये ओवरऑल रेडी होकर तैयार हो जाएगा। और ये मकान आप देख सकते हैं फुली वेंटिलेटेड वगैरह आपको देखने को मिलेगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसा है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिले, वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये मॉडल आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ साथ दोस्तों मैं पेड सर्विस भी चलाता हूं, जिसके लिए आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वो एक हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे चैट करिएगा, मैं चैट के उपरांत आपको कॉल करूंगा और इसके बाद आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करता हूं। ध्यान ये रखना है कि आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट पहले करना होता है, फिफ्टी बाद में, इसका विशेष ध्यान रखें। साथ साथ आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम, ट्विटर या टेलीग्राम चैनल पर, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Thanks for watching.